अब आज की क्लास में हम क्वेशन नंबर टू को स्टार्ट करेंगे ठीक है लुकेट दे पिक्चर एंड आंसर दा फॉल्वेंग ये पिक्चर को देखिए और आंसर कीजिए ठीक है तो यहाँ पर देखिए कुछ डांसर्स है ओके क्या लिखा है नीचे तो यहाँ पर आपको उपर से देख के ये बताना है कि कितनी डांसर्स ने रेड कलर की कपड़े पहने है कितनी डांसर्स ने यलो कलर की कपड़े पहने है कितनी डांसर्स ने ब्लू कलर की कपड़े पहने है ठीक है तो यह आप लोग खुद से करेंगे count करेंगे और इधर आंसर लिखेंगे ओके यह आप लोगों का answer है sorry home work है ओके तो यह आप लोग खुद से solve करिएगा now next question Sachin and Tony went to the zoo and saw some animals Sachin और Tony ने zoo गए ठीक है और उन्होंने कुछ animals को देखा they draw star to show the number of each animals और उन्होंने animals बताने के लिए कि कौन सा animal कितना है वो बताने के लिए उन्होंने star को stars draw की है ठीक है count the star and answer the question of the follow answer the questions that follow क्या करना है आपको star को count करना है ठीक है और उसको जो वहाँ पर questions दिये हुए है उसको आपको answer देना है monkey one two three four five six seven eight monkeys कितने है एट है और यहाँ पर एक note भी दिया हुआ है each star is equal to one animal मतलब एक star का मतलब क्या है एक animal ठीक है तो monkeys कितने है एट है lion three zebra one two three four five six seven giraffe four and elephant भी कितना है four है ठीक है अब यहाँ पर देखिए क्या question दिया हुआ है how many more elephants are there than the lion elephant lion से कितने ज्यादा है तो lion three है और elephant four है तो lion sorry elephant कितना ज्यादा है one ज्यादा है ठीक है उसके बाद which animal was found in most number in the zoo कौन सा animal zoo में सबसे ज्यादा पाया गया या फिर सबसे ज्यादा मिला है ना तो बताइए कौन सा animal सबसे ज्यादा मिला है यहाँ पे यह monkey तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे monkey okay question how many zebra and giraffe were there in all कितने सारे zebra और giraffe वहाँ पर हैं अगर हम उनको total करते हैं तो आपको क्या करना है जिराफ और zebra को एक साथ count करना है ठीक है one two three four five six seven eight nine ten and eleven total करेंगे plus करेंगे तो answer क्या आया eleven ठीक है तो यहाँ पर हमने eleven लिख दिया now next how do the children in your school come to school in your class come to school मतलब आपके class में जो बच्ची होंगे कुछ ठीक है वो school कैसे आते हैं तो यहाँ पर दिया हुआ है means of transport कुछ bus से आते हैं कुछ cycle से कोई पैदल चल के आते हैं और कोई auto में आता है तो इसको देख लिया आपने ठीक है यहाँ पर numbers दिये हुए हैं कि कितने बच्चे आते हैं ऐसे अब यहाँ पर देखिए question में पूछ रहा है least number of children come by मतलब सबसे कम बच्चे कैसे आते हैं ठीक है by walking ठीक है और उसके बाद कितने बच्चे ज्यादा मतलब ज्यादा बच्चे किस में आतें बस में आतें सबसे ज़दा बच्चे बस में आतें तो यहाँ पर आप लिखोगे by by तो लिखा हुआ है है ना तो by लिखने की जरुवत नहीं है यहाँ भी by लिखा और इसको भी नहीं लिखेंगे सिर्फ walking लिखेंगे और by यहाँ पर लिखेंगे बस ठीक है so today we have completed our chapter number 6 तो आज आप लोगों का chapter number 6 कतम हो चुका है और आप लोगों का जो maths का course है वो भी complete हो गया है ओके अब हम लोग कुशी टाइम में revision स्टार्ट करेंगे